कल तक मंगोलिया में पुतिन की गिरफ्तारी हो सकती है, इस एक खबर से हलचल मची हुई थी, लेकिन आज एक नए बयान ने सनसनी मचा दी है। यह बयान खुद आया है रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की ओर से। नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। मैं हूं अपर्णा मौजम आपके साथ और मेरे साथ हैं मेरे सहयोगी पुनीत मिश्रा, जिनको आप जानते हैं इंटरनेशनल मामलों में तमाम अपडेट्स लेकर आते हैं अपने पूरे डिटेल्ड एनालिसिस के साथ। पुनीत, क्या है ये बयान?
देखिए, पुतिन की तरफ से पहली बात तो रूस और यूक्रेन का युद्ध जो जो चल रहा है वो चल रहा है ढाई साल से, और पहली बार पुतिन ने इस मामले में मुंह खोला है या इस मामले में कोई बयान दिया है। और क्या कहा है, बयान सुर्खियों में सुबह से चल रहा है, लेकिन इसका एनालिसिस हम करेंगे, लेकिन उससे पहले बयान आपको बता देते हैं। कहा है कि हम शांति की बात करने के लिए तैयार हैं, बशर्ते इसकी मध्यस्थता करने के लिए या तो भारत या फिर चाइना या फिर ब्राज़ील, तीनों में से कोई राज़ी हो जाए तो हम बातचीत करने के लिए तैयार हैं। ये बड़ा बयान पुतिन की तरफ से आना अपने आप में, क्योंकि ढाई साल हो गए यूक्रेन की तरफ से तो कई दफा ये बात हो चुकी है। यूक्रेन कह चुका है
पुनीत, जहां तक मुझे याद है कि जब जंग शुरू हुई थी तो शुरुआती दौर में ही एक बार कोशिश हुई थी समझौता कराने की और उस समय समझौता हुआ था, लेकिन समझौता लागू नहीं हो पाया था।
जी जी बिल्कुल, पुतिन ने इसी बात का जिक्र किया है कि जंग शुरू होने से पहले रूस और आ, साथ ही साथ आ, दोनों मुल्क जो हैं, जो जिनका विवाद चल रहा था, युद्ध शुरू होने से पहले दोनों एक मेज़ पर थे, उस पर कुछ समझौते हुए थे यूक्रेन और रूस के बीच, लेकिन वो समझौते लागू नहीं हुए और लागू नहीं हुए और इसी वजह से अब पुतिन कह रहे हैं, उन्होंने ये तक कहा है, देखिए बड़ी कड़ी टिप्पणी भी की है और कड़ी टिप्पणी में उन्होंने क्या कहा है, उन्होंने कहा है कि हम जानते हैं कि हम ऐसे लोगों से सामना कर रहे हैं जो समझौतों का सम्मान नहीं करते हैं।
हम्म
आप समझ रही हैं, इशारा भी है और दूसरी तरफ यह भी कहा है कि हाँ, हम बातचीत के लिए तैयार हैं।
हम्म इशारा कर दिया है यूक्रेन की तरफ कि पिछली बार यूक्रेन नहीं माना था, समझौता नहीं हो पाया, गेंद यूक्रेन के पाले में डाल दी है। लेकिन इस बार जो ये शांति समझौते की बात पुतिन कर रहे हैं, पुनीत जानना चाहूंगे क्या पुतिन थक गए हैं युद्ध से, क्योंकि उनके देश के अंदर भी इस तरह की मांग उठ रही थी, या वो अब उन्हें लग रहा है कि ढाई साल हो गए, शुरुआत में लग रहा था कि यूक्रेन को तो बस ऐसे ही चुटकियों में हरा देंगे, तो थक गए हैं या डर गए हैं?
जी देखिए, थक गए हैं, डर गए हैं। हालांकि हालात जो जिस तरीके से यूक्रेन और रूस के बीच जब से युद्ध चल रहा है तो रूस के ऊपर बहुत सारे प्रतिबंध लगे हुए हैं और उन प्रतिबंधों को भी देखना होगा।
हम्म हम्म
साथ ही साथ जिस तरीके से यूक्रेन ने अभी रूस के एक बड़े इलाके को, कुर्स्क को, को कब्जा लिया है। उसके बाद स्थितियां और बदली हैं। हालांकि रूस ने भी यूक्रेन की ज़मीन पर कब्जा कर रखा है और शर्तें कुछ लगाई गई हैं, पुतिन की तरफ से कुछ शर्तें रखी गई हैं।
हम्म।
उसमें ये शर्त भी बताई जा रही है कि हमने जिस ज़मीन को यूक्रेन की कब्जाया है वो ज़मीन हम वापस नहीं करेंगे। लेकिन इससे बड़ी बात क्या है? इससे बड़ी बात यह है कि ये युद्ध क्यों शुरू हुआ था? क्योंकि नाटो अपना विस्तार कर रहा था। नाटो में 32 देश शामिल हैं और उसमें यूक्रेन भी शामिल होने जा रहा था।
हम्म।
युद्ध के
और यूक्रेन की इसी एंट्री से पुतिन को परहेज था।
बिल्कुल परहेज था, क्योंकि नाटो की स्थापना ही आ, सोवियत संघ जब अलग हुआ और उसका विस्तार न हो पाए, इसलिए नाटो की स्थापना ऐसी मानी जाती है। और इसमें 32 देश हैं। यूक्रेन 33वां हो सकता था। युद्ध में भी जब युद्ध शुरू हुआ उसके बाद यूक्रेन की तरफ से ये कहा गया कि हमको आप सदस्य बना लीजिए, बना लीजिए, लेकिन ये कहा गया कि पहले युद्ध समाप्ति होगी उसके बाद फिर आपको हम शामिल कर सकते हैं। तो सबसे बड़ी बात यह है कि नाटो में क्या यूक्रेन शामिल हो जाएगा अगर शांति होती है तो, और क्या रूस ऐसा होने देगा? सबसे बड़ी बात और है, ये जब पुतिन की तरफ से ये बयान आया तो ये आया है ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम में।
हम्म।
अब ये ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम क्या है ये समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि उन्होंने किसका जिक्र किया है?
हम्म।
उन्होंने जिक्र किया है BRICS वाले देशों में से एक देश का, तीन देशों का, माफ कीजिएगा, तीन, Brazil का जिक्र किया है, India का जिक्र किया है और China का जिक्र किया है।
अच्छा, Brazil. हम्म। हम्म।
और ये
नहीं, भारत China का समझ आता है, लेकिन Brazil का जिक्र यहाँ पर?
देखिए, ब- क्योंकि BRICS देशों के, BRICS का रूस भी उसका साथी है, BRICS का साथी में China भी है, India भी है, साउथ अफ्रीका भी है और Brazil भी है।
हाँ। हम्म।
तो इसीलिए उन्होंने, और सबसे बड़ी बात देखिए, ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम में ये बात कही जिसमें 40 देश हैं, और ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम जो है इसे रूस ने 2015 में बनाया था, इसका स्थापना जो है रूस ने की थी।
हम्म। हम्म।
कुल मिलाकर वो निशाना साध रहे हैं पश्चिम की तरफ कि पश्चिम वाले जो हैं वो अपनी गलतियां, गलतियों से उन्होंने कई सारी गलतियां की हैं बीते वक्त में, और हमको अब पूरब की तरफ देखना चाहिए। भारत भी तो यही कह रहा है,
हाँ बिल्कुल, भविष्य के इशारा कर दिया कि देखिए बहुत हुआ पश्चिम पश्चिम का राग, अब पूरब की तरफ देखिए, क्योंकि पूरब में भविष्य की शक्तियां बैठी हुई हैं।
बस यही बात है। और सबसे बड़ी बात देखिए, पुतिन की तरफ से ये जो बयान आया ना, ये इसके कई मायने हैं, कई मायने हैं।
हम्म।
यूक्रेन भी ये कह चुका है कि भारत मध्यस्थता करता है तो हम तैयार हैं इसके लिए। दूसरी तरफ पुतिन अगर ये कहते हैं तो वो BRICS बनाम नाटो करने की कहीं कोशिश तो नहीं कर रहे हैं कि China को भी,
हम्म, ये बहुत बड़ी बात पुनीत कर रहे हैं, बहुत बड़ी बात, ध्यान से सुनिए बिल्कुल।
क्योंकि China भी नाटो में नहीं है, India भी नाटो में नहीं, ये सारे देश नहीं है, समझ रही हैं आप?
हाँ। हम्म। हम्म।
और अगर ऐसी परिस्थिति बनती है तो BRICS बनाम नाटो, और सबसे बड़ी बात कि जब ये ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम में ये बात कह रहे हैं तब 40 देशों के प्रतिनिधि इस दौरान यहां पर मौजूद हैं, और अभी आपको याद होगा प्रधानमंत्री मोदी गए थे, अगस्त के महीने में गए थे, यूक्रेन गए थे, इसके पहले Russia गए थे, और वहां पर भी यूक्रेन जब गए थे तो उन्होंने कहा था कि मैंने तो आ, आ, रूस के राष्ट्रपति के आंखों में आंखें डालकर यह कह दिया कि यह समय युद्ध का नहीं है।
हाँ। हम्म। बिल्कुल, तस्वीरें वायरल भी हुई थी वो।
तस्वीरें वायरल हुई थी। और सबसे बड़ी बात क्या है, सबसे बड़ी बात यह है कि भारत का अब इसमें रोल क्या है, इस इसलिए अहमियत हो जाती है। भारत मध्यस्थता के लिए अभी तक कहीं कोई चर्चा नहीं चल रही थी, लेकिन हमने एक वीडियो बनाया था और इस उसमें यह जिक्र किया था कि भारत की तरफ से ये लगातार कहा जा रहा है कि दोनों पक्ष बशर्ते राजी हों तब हम कोई बातचीत कर सकते हैं, हम मीडिएटर की भूमिका में रह सकते हैं, लेकिन शर्त यह है कि दोनों देश राजी होने चाहिए।
हम्म।
और एक तरफ यूक्रेन कह चुका है, अब Russia भी कह रहा है, पुतिन भी कह रहे हैं, तो क्या ये आ, जो स्थान है ये भारत ही होगा?
हम्म। हम्म।
और भी चीजें हैं, भारत और China एक दूसरे के विरोधी, लेकिन अगर उन्होंने ये कहा है, हालांकि हमारा Brazil से तो बहुत अच्छे रिश्ते हैं, लेकिन अगर उन्होंने कहा है तो इसके अंदर ही अंदर बहुत सारी चीज़ें बुनी गई हैं।
हम्म।
सबसे बड़ी बात यह कि यूक्रेन का दौरा करके हमारे प्रधानमंत्री जब लौटे थे तब उसके कुछ ही दिनों बाद पुतिन ने बात की थी, joe biden ने बात की थी उनसे।
लेकिन बिल्कुल पुनीत, और एक और बात, अभी कल का ही शायद बयान है प्रधानमंत्री का, जब उन्होंने कहा है कि भारत विस्तारवाद के खिलाफ है, भारत खुलकर अब ड्रैगन को संदेश पहुंचा रहा है।
जी जी हाँ, बिल्कुल ड्रैगन को संदेश पहुंचा रहा है और ये बात उन्होंने ब्रुनेई में कही थी।
जी।
तो भारत भी जो है वो पूरब की तरफ देखो की पॉलिसी पर जो है काम कर रहा है और अब प्रधानमंत्री का तीन दिन का दौरा जो है वो इसी से जुड़ा हुआ है, इसी से जुड़ा हुआ है, लेकिन विस्तारवाद के खिलाफ है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
भारत दरअसल क्या चाह रहा है, भारत चाह रहा है कि छोटे-छोटे देशों को अपने साथ ले, वहां पर बिजनेस करे, क्योंकि कुल मिलाकर ट्रेड से दुनिया चलती है, युद्ध से दुनिया नहीं चलती है।
बिल्कुल। हम्म।
और इसीलिए ट्रेड को बढ़ावा देने के लिए, और सबसे बड़ी बात यही है कि नुकसान ट्रेड के लिए, ट्रेड के लिहाज से अगर देखा जाए तो Russia का बहुत नुकसान हो रहा है।
बिल्कुल।
लेकिन एक बात और कही है, एक बात पुतिन ने और कही है, और यही ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम जो है उसमें उन्होंने कही है कि आजकल ज़्यादातर देश जो पुरानी गलतियां हैं, पश्चिमी की तरफ से, जो पुरानी पश्चिमी देशों की तरफ से पुरानी गलतियां जो की जा रही हैं, इसी वजह से आजकल ज़्यादातर देश डॉलर को भुलाकर अपनी मुद्रा में व्यापार कर रहे हैं।
कर रहे हैं, बिल्कुल।
तो कुल मिलाकर america और रूस दोनों की अदावत तो किसी से छिपी नहीं है, तो एक तीर से कई निशाने साधने की कोशिश कर रहे हैं पुतिन।
हम्म। बहुत अच्छा। देखिए, हमने आपसे शुरुआत में ही कहा था कि जो पुनीत हैं वो इतनी पैनी नज़र रखते हैं ना, जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर में तमाम चीज़ें हो रही हैं, कि उनका इतना गहरा विश्लेषण आपको कहीं और, मैं दावे के साथ कह सकती हूँ, कहीं और देखने को नहीं मिलेगा। आपके सामने एक बार फिर हाजिर होंगे कुछ और नए मामलों पर पूरी अपडेट के साथ और पुनीत के एक्सपर्ट एनालिसिस के साथ। फिलहाल हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।
Thank you.